नमस्कार, स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं Super7-2022 वृषभ राशि। अंतिम वीडियो आ गई है, अंतिम कार्यक्रम आ गया है। स्वास्थ्य के विषय में हम बताने जा रहे हैं और फिर कल से मिथुन राशि के बारे में बताएंगे। आपके स्वास्थ्य की स्थिति पूरे 12 महीना कैसी रहेगी, आइए अब हम जान लेते हैं। चंद्रमा सप्तम भाव में रहेगा जनवरी महीने में वृषभ राशि वृषभ लग्न वालों के, और सप्तम भाव में चंद्रमा बैठ करके कुछ न कुछ कष्ट और कठिनाई बढ़ाता है। जुकाम बुखार आदि की शिकायतें रहेंगी और आप अचानक से कुछ न कुछ परेशानी में फंस सकते हैं, उलझन में आ सकते हैं। आपको जनवरी महीने में बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। लग्न में राहु सर्जरी आदि की भी तरफ इशारा करता है, आंखों से आप परेशान रहेंगे। जनवरी महीना स्वास्थ्य आपके लिए ठीक इशारा नहीं करता है। फरवरी महीने की बात अगर हम करने जा रहे हैं तो अब देख लीजिए, फरवरी 2022 उठापटक तो देना ही देना है इसको, और ये उठापटक आंखों से संबंधित तकलीफ में कुछ कमी करते हुए घुटने और हड्डियों की दिक्कत बढ़ाएगा फरवरी में। अगर आप इससे संबंधित बीमारियों से जूझ रहे थे तो इस महीने में आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। अगर आप आ, सूर्य की पीड़ा वाले स्थिति में नक्षत्र आदि में पैदा हुए हैं तो हड्डी में मतलब फ्रैक्चर वगैरह की भी संभावना फरवरी में बनती हुई दिखाई देती है। मार्च 2022 वृषभ लग्न वृषभ राशि, स्थिति यहाँ पर आपके फेवर में है, पक्ष में है। लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है, बैक की प्रॉब्लम हो सकती है और माइग्रेन परेशान करेगा इस महीने में। इस महीने में फील पाँव अगर कहीं से दिक्कत थी तो वो भी संभव हो सकती है। वृषभ लग्न वृषभ राशि अप्रैल महीना, यहाँ पर न्यूरो प्रॉब्लम दिखाई देता है, स्किन प्रॉब्लम दिखाई देता है। अप्रैल महीने में जुकाम खांसी भी आपको परेशान कर सकता है। डाइजेशन को लेकर के 5 अप्रैल से लेकर 22 अप्रैल के बीच में परेशान रहेंगे आप। मई महीने की बात करें तो मई महीने में हड्डियों की दिक्कत आपको परेशान करेगी, खास तौर पर ऐसे लोग जो 22 से प्लस एज में हैं उनको खास तौर पर ध्यान देना होगा। राहु चंद्रमा साथ रहेंगे, सूर्य साथ रहेंगे। अमावस्या योग में महीने का आरंभ हो रहा है। मंगल शनि की युति रहेगी कुंभ राशि में और ये आपके टेंथ हाउस में है। टेंथ हाउस अगर देखा जाए तो जनरली हमारे कमर के नीचे का स्थान होता है, घुटने का कारक होता है कुंभ राशि। इससे संबंधित समस्याएं आपको छेड़ेंगी मई महीने में। जून की चर्चा कर लेते हैं। जून महीना आपके लिए क्या सौगात लेके आएगा, तो जून में कोई विशेष दिक्कत नहीं है। खासतौर पे थोड़ा सा बाजू सोल्जर्स वगैरह में पेन होगा, हाथों में दिक्कत आ सकती है, तो वर्जिश थोड़ी बहुत आप करते रहिएगा। ये सब जो वर्जिश मतलब घर पे बैठ के योगा प्राणायाम वगैरह करेंगे तो उसका आपको एडवांटेज लाभ आपको ज़रूर मिलेगा। जुलाई महीने की बात कर लें तो जुलाई महीना आपके लिए हर प्रकार की स्थिति को सुधारने वाला है, परेशानियों से बाहर निकालने वाला है, कष्टों से बाहर निकालने वाला है।
आँखों से मुक्ति होगी, आँखों में मुक्ति माने आँख नहीं चली जाएगी, आँखों की दिक्कत से मुक्ति होगी जुलाई महीने में। और किसी दोस्त की मदद से कुछ विशेष समस्याओं से भी आप दिक्कत से बाहर आ जाएंगे। आयुर्वेदिक औषधियों का उपयोग आपके लिए ठीक रहेगा। अगस्त महीने में बुध चंद्रमा एक साथ सिंह राशि में रहेंगे आपके फोर्थ हाउस में। ये फोर्थ हाउस हमारे छाती का होता है जनरली, तो ब्लड प्रेशर वगैरह के पेशेंट हैं आप तो उसमें आपको समस्याएं आएंगी इस महीने में। शुगर आपका थोड़ा सा बूस्ट करेगा, थोड़ा बहुत ऑपरेशन की भी शिकायत अगस्त महीने में हो सकती है, तो सर्जरी आदि से भी भागने से बच नहीं पाएंगे, थोड़ा सा समय आपके लिए अनुकूल नहीं है। सितंबर महीना आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा और मंगल आपके राशि पर लग्न पर आ जाएगा, स्थिति मजबूती आएगी, शरीर आपका सौष्ठव वाला होगा और बड़ी-बड़ी मुश्किलों से आप बाहर निकलेंगे और हर प्रकार की स्थिति आपकी शुभ होने जा रही है सितंबर में। अक्टूबर महीने की चर्चा करें तो वृषभ राशि वृषभ लग्न वालों के यहाँ पर पंचम भाव में सूर्य बुध शुक्र बैठे हैं। यहाँ पेट की दिक्कत इस महीने बहुत रहेगी, अपेंडिक्स वगैरह की शिकायत हो सकती है, पथरी की शिकायत हो सकती है और एक्सीडेंट की भी संभावना बनती है। चतुर्थ से द्वितीय में ये स्थिति रहेगी तो ये आपके लिए ठीक स्थिति में नहीं है। नवंबर 2022 वृषभ लग्न वृषभ राशि, छठे भाव में सूर्य बुध केतु आ गए हैं, शुक्र आ गए हैं। छठा भाव आपके लिए पीड़ित हो रहा है, बीमारियां कई तरह की जकड़ेंगी और चोट चपेट, कुछ प्रेत बाधा से भी आप पीड़ित हो सकते हैं नवंबर महीने में। कुंडली जरूर दिखा लीजिएगा अगर आपकी वृषभ राशि वृषभ लग्न है। नवंबर 2022 आपके लिए ठीक नहीं रहेगा। हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से मेंटल हेल्थ आपका प्रभावित होगा, तांत्रिक क्रियाओं के शिकार हो सकते हैं। और दिसंबर महीना लग्न में आपके मंगल बैठे हैं और सातवें भाव में सूर्य बुध शुक्र बैठे हुए हैं। यहाँ पर आप मजबूती पाएंगे। सूर्य यहाँ पे बहुत अच्छी स्थिति में है और बड़ी-बड़ी मुसीबतों से आपको बचाने का प्रयास करवाएगा। सूर्य औषधि है, सूर्य औषधि का जनक है, तो मुश्किलों का हल भी यहाँ पर निकालने में मदद करेगा। शुभकामनाएं देते हैं, खूब प्रसन्न रहिए, आगे बढ़िए और एंजॉय करिए। राशिफल में क्विज चलता है, एक प्रश्न का उत्तर देके फ्री में आप हमसे कुंडली जीत सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नमस्कार, श्री राधे।